नमस्कार, बहुत स्वागत है आपका। पूजा तो हम सभी के घर में रोज़ ही होता है, आपके घर में भी होता होगा, हमारे घर में भी होता है, लेकिन पूजा करने के कुछ विशेष नियम होते हैं और छोटी सी गलती भगवान को कष्ट दे जाती है। अब कष्ट कैसे, ये भी हम आपको बताएंगे, लेकिन एक बात हमेशा ही याद रखिएगा, द्वादशी तिथि को कभी भी तुलसी के पत्ते मत तोड़िएगा, भगवान को चोट लगता है, याद रखिएगा। एकादशी की तिथि के दिन भी नहीं तोड़ना चाहिए। अब मान लेते हैं एकादशी के दिन तो आप एक बार तोड़ भी लें, लेकिन द्वादशी तिथि को भूल कर भी नहीं। तो चलिए आगे बढ़ते हैं। देखिए, हम रोज ही हम सभी के घर में पूजा होता है, ऐसे में पूजा की कुछ ज़रूरी बातें होती हैं जिससे कि हम कभी-कभी जाने अनजाने छोटी-छोटी गलतियां कर बैठते हैं। तो आज हम सिंपल तरीके से आज आपको एक नियम बताएंगे। रोज़ पूजा करने के समय इस बात का ध्यान रखें कि भगवान की मूर्तियों को भूल कर भी ज़मीन में मत रखिए और पूजा के दौरान जलाए जाने वाले दीपक को भी ज़मीन पर आप थोड़े से अक्षत पुष्प या फिर आप किसी पत्ते दोने में प्लेट में रखें, डायरेक्ट भूमि पर मत रखें। मंदिर में गणेश जी की दो मूर्तियां कभी मत रखिए। देवी देवताओं की मूर्ति के सामने कभी भी पीठ दिखाकर मत बैठिए और gharkaMandir में हल्के पीले रंग या लाल रंग का वस्त्र बिछाएं। शालिग्राम भगवान को आप जब भी रखें तुलसी जी के पास ही रखें, उन्हें उनसे अलग मत रखिए। और तुलसी जी हमेशा अपने घर में बालकनी में, आंगन में या फिर आप खुले स्थान पर रखा जाता है, आप रखिए। शंख को ज़मीन पर भूल कर भी मत रखिए, हमेशा ही लाल रंग का वस्त्र बिछाकर शंख रखें और रोज़ पूजा करने के बाद सुबह शाम तीन तीन बार शंख बजाइए। शंख माँ लक्ष्मी को बहुत प्रिय है, इसलिए शंख को हमेशा अच्छे जगह पर आसन देकर रखना चाहिए। देवताओं के जो वस्त्र हैं, आभूषण हैं, भूल कर भी आप जैसे गंदे हो गए हैं तो गंदे मत पहनाइए, आप उसको साफ करके चेंज करते रहिए बीच बीच में। अगर आप रोज़ चेंज करके पूजा करते हैं नियम से तो वो भी कर सकते हैं। और भगवान को हमेशा पवित्र वस्त्र ही अर्पित करने चाहिए। तो ये छोटे से नियम हैं पर हैं बड़े काम के। अब जैसे दीपक जला रहे हैं तो ध्यान रखिए कि दीपक जलाने के समय दीपक की जो रुई है वो जल ना जाए, ध्यान रखिएगा, दीपक में जो बाती है नहीं जलना चाहिए।
हम आपसे विदा लेते हैं। जानकारी अच्छी लगे तब लाइक कर सब्सक्राइब करें, अपनों से शेयर करें और कमेंट में हर हर महादेव जरूर लिखें। धन्यवाद।